कुछ हेटर्स मुझे कहते हैं कि तुम टीचर लायक नहीं हो, तो मैं तुम्हें बता दूं कि अगर मैं टीचर नहीं होता तो हीरो जरूर होता। अगर विश्वास नहीं है तो हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे जाकर के देख सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी है Pankaj study centre 123। तो नमस्कार साथियों, मैं पंकज यादव। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं Ncert गणित class 11th math का अध्याय एक, जिसका नाम है समुच्चय, जिसे इंग्लिश में कहते हैं सेट्स। और इसके अंतर्गत जो हमारे पास Prashnawali 1.3 आता है, इसके जितने भी सारे प्रश्न हैं उन सभी को हम रापची के स्टाइल में समझने का हम पूरा प्रयास करेंगे। तो आइए एक ही क्वेश्चन लेते हैं और कंसेप्ट के साथ क्लियर करते हैं। तो रिमोट महाराज हमारे हाथ में आ जाइए और एक बटन जो है दब जाइए। तो यहां पे मैंने जैसे ही दबाया पेज चेंज हो गया। क्वेश्चन का हेडिंग लाइन क्या कहता है यहां पे जरा देखिए। यह कहता है कि रिक्त स्थानों में प्रतीक सबसेट या not subset को भरकर सही कथन बनाइए, है ना। यह हमारे पास सबसेट का निशान है और यह हमारे पास not subset का निशान है। सबसेट का मतलब होता है उपसमुच्चय, not subset यानी उपसमुच्चय नहीं है। क्लियर? तो यहां पे हमें भर करके बताना है। तो इसको समझने के लिए हम कुछ उदाहरण लेंगे। जैसे कि मैंने यहां पे ले लिया समुच्चय, मान लो कि इसमें अवयव रख देते हैं पांच, चार, छह, आठ, ये मैंने अवयव ले लिया। डॉट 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 डॉट, खाली स्थान यानी रिक्त स्थान। अब यहां पे हमने अवयव ले लिया, मान लो पांच ले लिया, है ना, छह लिया, चार ले लिया, उसके बाद आठ ले लिया, दस ले लिया, ये मैंने ले लिया। अब बताइए आप, क्या ये समुच्चय इस समुच्चय का उपसमुच्चय है? या फिर इसे ऐसे कह सकते हैं, क्या ये सेट्स इस सेट्स का सबसेट है, है ना। तो देखो मैं आपको बता दूं कि इस समुच्चय के जितने भी अवयव हैं, अगर इसमें है तो सबसेट है, नहीं तो नहीं सबसेट है। कहने का मतलब कि इसमें जितने भी सारे अवयव दिए गए हैं, अवयव बोलते हैं, अवयव, है ना, अवयव यानी एलिमेंट्स, है ना। तो जितने भी अवयव हैं ये सारे के सारे अवयव इसमें हैं, तो समझना कि ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है, है ना। तो देखो यहां पे गौर से देखो, पांच चार छह आठ, तो पांच चार छह आठ सारे के सारे अवयव है, इसका मतलब ये सबसेट है, यानी ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है। कहने का मतलब ये हुआ कि ये समुच्चय इस समुच्चय का उपसमुच्चय है। क्लियर? ये आपने देख लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत।
अब यहां से हम क्या करेंगे, मान लो कि एक और उदाहरण ले लेते हैं। मैं यहां पे समुच्चय में अवयव ले लेते हैं तीन और चार और उसके बाद पांच, उसके बाद छह, मैंने ले लिया खाली स्थान, और इसमें हम अवयव लेते हैं तीन चार पांच आठ नौ, ये मैंने अवयव ले लिया। क्लियर? अब बताइए क्या ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है? देख लेते हैं। सबसेट होने का शर्त यह है कि इसमें जितने भी सारे अवयव दिए गए हैं ये सारे के सारे अवयव इसमें होने चाहिए। क्या है? तीन है, चार है, पांच है, छह है। तो तीन है, चार है, पांच है, लेकिन छह नहीं है। तीन चार पांच है इसमें, लेकिन यहां पे जो छह, छठा अवयव जो दिए गए ये छह वाला अवयव है ना, तो ये छठा यानी छह, छह अवयव इसमें नहीं है, है ना, मतलब छह नंबर जो है इसमें नहीं है। अगर एक भी अवयव इसमें नहीं होते हैं तो हम कहते हैं कि सबसेट नहीं है, यानी नॉट सबसेट। क्लियर? तो सबसेट भरने का तरीका और नॉट सबसेट भरने का तरीका आपने देख लिया, बड़ा सिंपल है। आइए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए आ, ये सबसेट है या नहीं सबसेट है ये देखते हैं। तो सबसे पहली बात करेंगे, इस समुच्चय के दो तीन चार ये अवयव दिए गए हैं, क्या इसमें है? तो दो है, तीन है, चार, हाँ अवयव है। तो इनमें के सारे के सारे अवयव इसमें है, इसका मतलब ये सबसेट है। कहने का मतलब ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है। क्लियर? इसमें के सारे के सारे अवयव इसमें है क्या? ए बी सी, तो यहां पे बी तो है, सी भी है, लेकिन ए नहीं है इसमें। ये जो ए अवयव दिए गए हैं इसमें है क्या? नहीं है। अगर एक भी अवयव अगर इसमें नहीं होता है तो हम कह देते हैं कि सबसेट नहीं है, यानी नॉट सबसेट है। तो हम यहाँ पे नॉट सबसेट भरेंगे। तो लिखेंगे क्या, इसको बोलेंगे ऐसे कि ये समुच्चय इस समुच्चय का नॉट सबसेट है। कोई दिक्कत नहीं ना? दिक्कत हौवट खुजली परेशानी नहीं ना? चलिए नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट तीसरा देखिए यहां पे कहता है एक्स सच that x आपके विद्यालय की कक्षा इलेवेंथ का एक विद्यार्थी है। कोई दिक्कत नहीं है, मान लो कि यहां समुच्चय हमने मान लिया, ठीक है, कुछ भी। और इसमें क्या है, आपके विद्यालय की कक्षा इलेवेंथ, क्या है, कक्षा ग्यारह, कक्षा ग्यारह का एक विद्यार्थी है, एक विद्यार्थी है। उसके बाद डॉट डॉट डॉट, है ना। फिर कहता है एक्स सच डेट एक्स आपके विद्यालय का एक विद्यार्थी है, मतलब एक्स सच डेट एक्स एक आपके विद्यालय का एक विद्यार्थी है, मतलब क्या है, विद्यालय का एक विद्यार्थी है, ऐसा कहा जा रहा है, है ना।
क्या है, मैंने क्या लिख दिया, गलत लिख दिया, सॉरी, है ना। हाथ जो लग जाता है ना तो हो जाता है, समझे। अब यहां पे देखो मैंने यहां पे क्या लिखा सर, इलेवेंथ, यहां पे कहता है क्या है, कक्षा, या देखो एक्स सच that x, ये जो हमको दिया गया रोस्टर रूप में दिया गया है, ठीक है, इस बात सॉरी सेट बिल्डर फॉर्म में दिया गया है, रोस्टर रूप में बदलना होता है, ठीक है, सेट बिल्डर फॉर्म में, सेट बिल्डर फॉर्म यानी समुच्चय निर्माण रूप में, ठीक है। तो एक्स सच that x आपके विद्यालय का यानी विद्यालय की कक्षा इलेवेंथ की एक विद्यार्थी है, है ना, एक विद्यार्थी है। तो बताइए जो class 11th का विद्यार्थी है वो कहां पढ़ेगा, विद्यालय में ही तो पढ़ेगा। कहां पढ़ेगा, विद्यालय में ही ना पढ़ेगा। तो हम कह सकते हैं कि इसमें के सारे के सारे अवयव जो हैं इस समुच्चय में होंगे। कैसे कह सकते हैं, ऐसे कह सकते हैं कि भाई कक्षा 11th की जो भी विद्यार्थी है वो क्या विद्यालय में न पढ़ेगा, कहां पढ़ेगा, विद्यालय में ही पढ़ेगा। तो हम कह सकते हैं कि जो भी विद्यार्थी है वो सारे के सारे इस विद्यालय में है, मतलब इसमें के जितने भी अवयव है इसमें है, तो है तो हम कह सकते हैं कि ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है। क्लियर, ये आपने देख लिया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। चौथा कहता है एक्स सच that x किसी समतल में स्थित एक वृत्त है, कोई दिक्कत नहीं, एक्स सच that x किसी समतल में स्थित एक वृत्त है, तो हम यहां पे समुच्चय बना लेंगे और इसमें एक वृत्त हम डाल दिए, एक वृत्त है, खाली स्थान। अब यहां पे देखिए एक्स सच that x समान समतल में वृत्त है जिसकी त्रिज्या एक इकाई है, मतलब हमारे पास एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या कितनी है, तो एक इकाई है, मतलब एक इकाई वाले, एक इकाई त्रिज्या वाले एक वृत्त है यहाँ पे। और इधर क्या है, इस साइड कोई फिक्स नहीं किया गया है, यहाँ पे डायरेक्ट कहता है कि एक्स सच that x किसी समतल में स्थित एक वृत्त है। अब कितना सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त है, एक सेंटीमीटर वाला है कि दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाला वृत्त है, है ना, इसका कोई फिक्स नहीं है, लेकिन इसमें फिक्स कर दिया है कि एक इकाई, एक इकाई त्रिज्या वाला वृत्त है, है ना। तो अब बताइए इसमें फिक्स नहीं, इसमें तीनों इकाई वाला हो सकता है, चारों इकाई वाला वृत्त हो सकता है, है ना, दुइयों इकाई वाला वृत्त हो सकता है। तो हम कह सकते हैं इसमें के जितने भी अवयव है क्या इसमें होंगे, नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि इसमें केवल एक इकाई वाला जो है वृत्त है, लेकिन इसमें एक इकाई वाला भी वृत्त हो सकता है, दो इकाई वाला, दो इकाई त्रिज्या वाला वृत्त भी हो सकता है, तीन इकाई त्रिज्या वाला भी वृत्त हो सकता है। तो इसमें के सारे के सारे अवयव इसमें नहीं होंगे, तो हम कह सकते हैं कि समुच्चय ये जो है इस समुच्चय का उपसमुच्चय नहीं है, यानी सबसेट नहीं है। तो यहां पे हम भर देंगे नॉट सबसेट। क्या भर देंगे, नॉट सबसेट. क्लियर. नेक्स्ट पांचवा देखिए सर, ये कहता है कि x सच that x किसी समतल में स्थित एक त्रिभुज है। यहाँ पे क्या कह रहा है sir, x hello hello x such that x किसी समतल में स्थित एक त्रिभुज है, कोई दिक्कत नहीं, एक त्रिभुज है, है ना। तो हम यहाँ पे त्रिभुज भर देते हैं। मान लो कि ये समुच्चय, इस समुच्चय के अंदर अवयव जो हमारे पास है वो त्रिभुज के रूप में है। अब यहाँ पे खाली स्थान डॉट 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 हमने भर दिया। अब कहता है एक्स सच that x किसी समतल में स्थित एक आयत है, तो अब यहाँ पे आयत हमने भर दिया, ठीक है। अब बताइए इसमें त्रिभुज है, इसमें आयत है, इसका मतलब इसमें कि जो भी अवयव है इसमें नहीं है, क्योंकि यहां त्रिभुज है तो इसमें त्रिभुज है नहीं है, यहां तो आयत है। तो हम कह सकते हैं कि समुच्चय ए, मतलब कुछ भी मान लेंगे, मान लो कि समुच्चय ये जो है इस समुच्चय का सबसेट नहीं है, यानी उप समुच्चय नहीं है। क्लियर। तो हम यहां पे लिख देंगे नॉट सबसेट. क्यों? क्योंकि यहां त्रिभुज है, यहां आयत है, तो त्रिभुज तो इसमें है नहीं, ये त्रिभुज अवयव के रूप में हो गया, तो ये अवयव इसमें नहीं है, इसलिए नॉट सबसेट. क्लियर। नेक्स्ट छठा क्या कहता है sir, x such that x किसी समतल में स्थित एक समबाहु त्रिभुज है। समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसकी सभी भुजा आपस में बराबर हो। हम यहाँ पे समबाहु त्रिभुज बना लेते, सम, समबाहु त्रिभुज की सभी भुजा क्या होती है, आपस में बराबर होती है। ये मैंने बना लिया। तो x सच that x किसी समतल में एक समबाहु त्रिभुज है, उसके बाद डॉट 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 है ना। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे कहता है x सच that x किसी समतल में स्थित एक त्रिभुज है। अब यहाँ पे कहता है एक त्रिभुज है, लेकिन कौन सा त्रिभुज इसकी पता नहीं। तो यहाँ पे समबाहु त्रिभुज भी हो सकता है, समकोण त्रिभुज भी हो सकता है, समद्विबाहु त्रिभुज भी हो सकता है, है कि नहीं। तो समबाहु त्रिभुज भी हो सकता है, है ना, और समकोण त्रिभुज भी हो सकता है, समद्विबाहु त्रिभुज भी हो सकता है, है ना, विषमबाहु भी त्रिभुज हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फिक्स नहीं कहता कि कौन सा त्रिभुज, सीधा कह दिया एक्स सच that x किसी समतल में स्थित एक त्रिभुज है। तो अब बताइए यहां समबाहु त्रिभुज है तो यहां भी तो समबाहु त्रिभुज है, इसका मतलब इसमें के जितने भी अवयव है इस समुच्चय में है। इसका कह सकते हैं कि ये समुच्चय इस समुच्चय का क्या हमारे पास है, उप समुच्चय है। दूसरे शब्द में इसे ऐसे कह सकते हैं ये सेट्स इस सेट्स का सबसेट है। क्लियर? ये आपने देख लिया, कोई हौहट खुजली परेशानी नहीं ना। मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो गूगल में सर्च कर लेना Pankaj study centre dot com, वहां पे जाकर के आप लोग ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने समझ लिया। आर्यन सर बैटरी तनी लाइए था, ये आपने पानी हो सके तो पानी वो लेते आइएगा, हम थोड़ा पानी पी लेते, इसमें है कि नहीं देखते हैं। नहीं है हमको लगता, थोड़ा बहुत है, लेकिन कचरा लग रहा है क्या। हम्म? हम चार्ज किए हुए हैं।
एक पॉइंट तो है, चलने वाला है कि नहीं पता नहीं, बदलिए लेते हैं। हेलो हेलो, तो तेरे नैना मेरे नैनों से, अब ये समझ गया। आगे सातवां सर, ये कहता है एक्स सच that एक सम प्राकृत संख्या है, सम प्राकृत संख्या है। चलिए हम यहाँ पे सम प्राकृत संख्या लिखेंगे। सम प्राकृत संख्या जैसे दो हो गया, चार हो गया, छह हो गया, डॉट डॉट डॉट, ये सम प्राकृत संख्या आगे तक जाता रहेगा अनंत तक, ठीक है। अब यहाँ पे डॉट डॉट खाली स्थान, इसमें हमें भरना है सबसेट नॉट सबसेट का निशान। अब कहता है एक्स सच that x एक पूर्णांक है, तो पूर्णांक क्या होता है? पूर्णांक जैसे कि माइनस एक, माइनस दो, है ना, या माइनस तीन से स्टार्ट करते हैं, माइनस तीन हो गया, माइनस दो हो गया, माइनस एक हो गया, जीरो हो गया, है ना, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया, सात हो गया, आठ हो गया, डॉट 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 ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। तो अब बताइए कि इसमें के जितने भी अवयव है क्या इसमें है? अगर है तो सबसेट है, अगर नहीं है तो नॉट सबसेट भरेंगे, है ना। तो दो चार छः, दो चार छः है तो हम यहाँ पे सबसेट भर देंगे, मतलब इसमें के जितने भी अवयव है इसमें है तो सबसेट है ना, नहीं रहेगा तो नॉट सबसेट, मतलब कह सकते हैं ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है, यानी उपसमुच्चय है। नेक्स्ट सात प्रश्न था इसमें, कोई दिक्कत नहीं। अब दूसरा प्रश्न क्या कहता है सर? हेलो हेलो, दूसरा प्रश्न कहता है कि जांचिए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य है। अब सत्य है अथवा असत्य ये हमें पता करना है। तो पीछे जो भी क्वेश्चन मैंने भरा था सबसेट नॉट सबसेट भरा था, तो इसमें क्या है, सबसेट और नॉट सबसेट भर दिया गया है पहले से, और हमें पता करके बताना है कि ये सही भरा है या गलत भरा है, सत्य है या असत्य। यहाँ कहता है ना कि जांच कीजिए निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य है। तो पहला ही प्रश्न से चलते हैं। यहाँ पे क्या कहता है, ए कॉमा बी हमारे पास इस समुच्चय में दिए गए हैं, ये अब ए कॉमा बी, और न, अब यहाँ पे देखिए ये हमारे पास क्या है, B comma C comma A. अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इसमें कि जितने भी अवयव है अगर इसमें होंगे तो सबसेट भरेंगे, अगर नहीं होंगे तो नॉट सबसेट भरेंगे। यहाँ पे लिख सकते हो हल, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो मेरे भाई ए बी, ए बी है क्या, तो यहाँ पे आप गौर कर सकते हैं यहाँ ए है और यहाँ बी है, मतलब इसमें कि जितने भी अवयव है इसमें है, तो हम कह सकते हैं ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है, तो सबसेट हो गया। और कंडीशन क्या कह रहा था, कंडीशन कह रहा है नॉट सबसेट. हमने जब इसको सॉल्व किया तो ये सबसेट है और यहाँ नॉट सबसेट भरा हुआ है, मतलब ये चोट्टा जो लिखा है ये गलत लिखा है, मतलब असत्य बात लिखा है, यानी झूठ बोल रहा है, तो ये असत्य है। क्या हो जाएंगे, ये असत्य।
असत्य। ठीक है, असत्य क्यों हुआ? क्योंकि हमने जब सॉल्व किया तो ये सत्य आ रहा है, मतलब सबसेट आ रहा है, और यहाँ नॉट सबसेट भर के रखा है, इसका मतलब वो उसका बात असत्य है। नेक्स्ट, दूसरा प्रश्न, ए ई, ए कॉमा ई है, ये हमारे पास है। अब यहाँ पे देखो एक्स सच डेट एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का एक स्वर है, तो स्वर यानी अंग्रेजी में स्वर कितने होते हैं? पांच गो होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो ए, ई, आई, ओ और यू, ये वोवेल है हमारे पास पांच गो। अब बताइए इसमें के जितने भी अवयव अगर इसमें होंगे तो सबसेट, नहीं होंगे तो नॉट सबसेट। तो ए ई, तो हम देख सकते हैं मेरे भाई ए और ई, ए है ई है, तो ए यहाँ ई यहाँ है, तो इसमें के जितने भी अवयव इसमें तो है, तो हम क्या भरेंगे? सबसेट। हमने सबसेट भरा और क्वेश्चन में भी सबसेट भर के रखा है, मतलब वो सही भरा हुआ है, मतलब सत्य है इसका बात, तो हम कह सकते हैं ये सत्य है। क्या है? सत्य है। ठीक है, ये यहां पे हल लिख सकते हो, सत्य है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा या सॉरी तीसरा है, इसमें के जितने भी अवयव इसमें होंगे, देखो यहाँ एक लिख लेंगे, दो लिख लेंगे, तीन लिखेंगे, ये समुच्चय हमारे पास, इस समुच्चय के हमारे पास क्या है? एक है, तीन है और पांच है। अब देखो इसमें के जितने भी अवयव इसमें होंगे तो सबसेट, नहीं होंगे तो नॉट सबसेट। तो देखो एक दो तीन, तो एक एक यहाँ पे है, एक यहाँ भी है, तीन यहाँ है, तीन यहाँ है, लेकिन दो इसमें है क्या? दो इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, नहीं है, एक भी अवयव नहीं है, तो मतलब समझ जाना कि नॉट सबसेट भराएगा, तो ये नॉट सबसेट भराएगा, है ना, मतलब ये समुच्चय इस समुच्चय का उपसमुच्चय नहीं है, तो नॉट सबसेट हुआ। और क्वेश्चन मार्क कर रहा है सबसेट, इसका मतलब ये झूठ बोल रहा है, मतलब ये कथन असत्य है, असत्य है। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चौथा, देखो इसमें ए हमारे पास अवयव है, तो इसमें कि जितने भी अवयव इसमें होंगे तो सबसेट, नहीं तो नॉट सबसेट। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे ए है, ए है, इसका मतलब सबसेट होगा, तो सबसेट यहाँ भरा हुआ है पहले से, मतलब कथन सत्य है, तो हम लिख देंगे ये सत्य है। सत्य और असत्य बताना। नेक्स्ट, बिलोंग्स टू है, बिलोंग्स टू का मतलब ये हुआ कि हु बहु जो भी है वो पूरा के पूरा इसमें होना चाहिए। कहने का मतलब जैसे कि अगर मान लो कि ये हमारे पास ए है, ए है और ये हमारे पास है और बिलोंग्स टू है, अगर मैं यहाँ पे ले लूँ कि ए और इसमें करली ब्रैकेट मान लो कॉमा बी और कॉमा सी, तो देखो बिलोंग्स टू का मतलब ये होता है कि पूरा हु बहु होना चाहिए। जैसे कि ये हमारे पास ए है, ए और साथ में करली ब्रैकेट यानी मध्यम ब्रैकेट के साथ ही देखना है, मध्यम ब्रैकेट के साथ ही इसके अंदर है तो समझ जाना ये पूरा का पूरा इसमें बिलोंग कर रहा है, मतलब सत्य होना चाहिए। बिलोंग्स टू का मतलब ये हुआ कि पूरा हु बहु होना चाहिए।
अगर ये पूरा का पूरा इसमें है तो बिलोंग्स टू भराएगा, अगर पूरा का पूरा इसमें नहीं है तो नॉट बिलोंग्स टू भराएगा। क्लियर? तो कहने का मतलब यह हुआ कि यहाँ पे देखिए हु बहू ये पूरा का पूरा इसमें है क्या? ये पूरा का पूरा इसमें तो है ही नहीं। करली ब्रैकेट, ये जो मिडिल ब्रैकेट है इसके साथ पूरा का पूरा इसमें है। जैसे अगर यहाँ पे पूरा का पूरा ये रहता तो हाँ हम कहते कि ये इसके साथ बिलोंग कर रहा है, मतलब ये सारा का सारा इसमें है तो बिलोंग्स टू भराएगा। लेकिन ये पूरा का पूरा ये जैसा करली ब्रैकेट के साथ इसके अंदर नहीं है तो इसमें तो नॉट बिलोंग्स टू भराएगा ना। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ये ए है। अब यहाँ पे देखो हमारे पास ए कॉमा बी कॉमा सी है। समझो, देखो यहाँ पे ये पूरा का पूरा हु बहू अगर इसमें रहता तो बिलोंग्स टू भराता, अगर पूरा का पूरा ऐसा हु बहू ये ब्रैकेट के साथ अगर नहीं है तो नॉट बिलोंग्स टू भराएगा। क्या? नॉट बिलोंग्स टू भराएगा। लेकिन कंडीशन में यहाँ पे देखिए बिलोंग्स टू भर दिया है, है ना, तो ये झूठ बोल रहा है, इसका मतलब ये असत्य है। क्या ये असत्य है? असत्य है। क्लियर? ये आपने देख लिया। सत्य कब होता? जब इसमें यहाँ पे अगर करली ब्रैकेट लगा रहता तो ये सत्य हो जाता, तब उसका सही बात हो जाता। लेकिन करली ब्रैकेट नहीं लगा है, क्योंकि बिलोंग्स टू का मतलब यही होता है कि पूरा हूबहू उसमें होना चाहिए। नेक्स्ट आगे देखिए, यहाँ पे छठा क्या कहता है, एक सच डेट एक संख्या छह से कम एक सम प्राकृत संख्या, छह से कम एक प्रा, सम प्राकृत संख्या है। क्या है सम प्राकृत संख्या? छह से कम सम प्राकृत संख्या कौन हो सकता है? दो हो सकता है, चार हो सकता है, उसके बाद कुछ हो सकता है? नहीं हो सकता है। अब देखिए सबसेट भरा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, सबसेट है ना, तो इसको निशान हम बाद में भरेंगे, फिल करेंगे। देखो अब कहता है एक सच डेट एक्स एक प्राकृत संख्या है जो संख्या 36 को विभाजित करता है। संख्या क्या है? 36 को विभाजित करता है। 36 को काटने वाली संख्या आपको लिखनी है। कौन कौन संख्या काट सकती है? तो एक भी 36 को काट सकते हैं, 36 मर्तबे, दो भी काट सकते हैं, अठारह दूना छत्तीस है ना, तीन भी काट सकते हैं, बारह तिया छत्तीस, चार भी काट सकते हैं, नौ चौक छत्तीस, छह भी काट सकते हैं, छता एक छत्तीस, उसके बाद आठ नहीं काट सकते हैं, नौ चौक छत्तीस, नौ भी काट सकते हैं, उसके बाद बारह भी काट सकते हैं, बारह तिया छत्तीस, उसके बाद चौदह तो नहीं काट सकते हैं, सोलह भी नहीं, अठारह काट सकते हैं, अठारह दूना छत्तीस है ना, अठारह दूना छत्तीस ये भी काट सकते हैं। उसके बाद ये हमारे पास आ गए। अब देखो मेरे भाई, क्या इसमें के जितने भी अवयव इसमें है क्या? दो चार, तो हम देख सकते हैं दो और चार ये अवयव है, तो सारे के सारे अवयव इसमें है, तो हम कह सकते हैं ये समुच्चय इस समुच्चय का सबसेट है, तो सबसेट भर दिया। और कंडीशन में भी सबसेट भरा हुआ था, इसका मतलब इसका कथन सत्य है, तो हम लिख सकते हैं ये सत्य है।
सत्य है। क्लियर? ये आपने देख लिया। अब कोई दिक्कत नहीं? दिक्कत मेरे भाई, आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न क्या कहता है, मान लीजिए कि समुच्चय ए के अवयव ये है हमारे पास, समुच्चय ए के अवयव ये है, तो निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है और क्यों? कौन सा कथन सही नहीं है और कौन? जो सही होगा सही लिख देंगे और जो सही नहीं है वो हम लिख देंगे, ठीक है। तो आइए हम पहला प्रश्न ले लेते हैं। तो पहला प्रश्न ये हुआ। अब यहां पे गौर करेंगे, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर मैं आपसे नॉलेज के लिए पूछूं कि समुच्चय ए में कितने अवयव दिए गए हैं, तो यहां पे एक अवयव, दो अवयव, तीन अवयव, चार अवयव, पांच अवयव। अगर ऐसा पढ़ रहे हैं तो गलत है, इसमें पांच अवयव नहीं है। मैं आपको बताता हूं, देखो ये एक अवयव, दो अवयव, ये ब्रैकेट के साथ है पूरा का पूरा, तो ये तीन और चार को केवल एक अवयव पढ़ेंगे, है ना। तो एक अवयव, दो अवयव, ये पूरा एक साथ पढ़ेंगे तो ये तीसरा अवयव हो जाएंगे और ये चौथा अवयव, मतलब टोटल चार अवयव दिए गए हैं इसमें। क्या है? टोटल चार अवयव दिए गए हैं। ये ब्रैकेट के अंदर इसमें दिया गया, मतलब ये अवयव के रूप में गिनती होंगे, केवल एक अवयव, तीन और चार मिलाकर के एक अवयव वहां पे गिनती किए जाएंगे। तो इसमें टोटल चार अवयव दिए गए हैं, है ना। तो निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है और क्यों, ये भी आपको बताना है। तो देखो यहां पे कहता है तीन कॉमा चार सबसेट ए, है ना, तीन कॉमा चार सबसेट ए, कहने का मतलब तीन कॉमा चार समुच्चय ए में होने चाहिए। क्या? तीन कॉमा चार समुच्चय ए में होने चाहिए। अगर है तो सबसेट है, अगर नहीं है तो नॉट सबसेट, ठीक है। अभी मैं देख लेता हूं, यहां पे तीन कॉमा चार है, है ना, इसके अंदर अवयव, और समुच्चय ए के अवयव क्या है हमारे पास, वो दिए गए हैं एक कॉमा दो और उसके बाद करली ब्रैकेट तीन कॉमा चार और उसके बाद पांच है तो पांच लिखेंगे, ये मैंने लिख दिया। इसमें कि जितने भी अवयव है इसमें होने चाहिए। अब गौर से देखना कि ये सब एक अवयव है, ये दोनों तीन और चार मिला के केवल एक अवयव बने हुए हैं। अब ढूंढो तीसरा अवयव क्या इसमें है क्या, तो आप कहोगे नहीं। क्यों रे भाई, ई तीन मत कह देना, तीन चार मिला करके एक अवयव वहां पे बने हुए हैं, इस बात को ध्यान रखना, ब्रैकेट के साथ है। अब इसमें देखो तीसरा अवयव क्या इसमें है कहीं? नहीं है। चौथा अवयव है क्या इसमें? नहीं है। तो इसमें कि एक भी अवयव इसमें नहीं है तो हम कहेंगे नॉट सबसेट है। क्या है? नॉट सबसेट है। और कंडीशन कह रहा है कि ये सबसेट है, मतलब ये सही नहीं है, तो हम लिखेंगे क्या, यह सही नहीं है, नहीं है। अब यहीं पे मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि मान लो कि अगर ये तीन कॉमा चार है, ये जो आपको ऐसे दिया गया है, अगर हो सके कि तीन कॉमा चार इस ब्रैकेट के अंदर भी एक करली ब्रैकेट डाल देता और तब ये दे देता कि एक कॉमा दो और ब्रैकेट में तीन कॉमा में चार कॉमा पांच। अब बताइए सबसेट होगा या नॉट सबसेट? अब ये हो जाएगा सबसेट, क्योंकि देखिए तीन कॉमा चार ये भी क्या है, दोनों मिलाकर के एक अवयव गिनती करेंगे, है ना। तो तीन कॉमा चार एक अवयव मिले हैं, है ना, तो यहां भी देख सकते हैं तीन कॉमा चार मिलकर के एक अवयव बने हुए हैं, तो ये सारे के सारे अवयव इसमें हैं, तो है तो हम कहते हैं सबसेट है। लेकिन यहाँ पे ऐसे था, ऐसे मैंने दिया तब आप कहें सबसेट, लेकिन यहाँ पे देखिए ऐसे था, इसमें करली ब्रैकेट बाहर से नहीं लगा हुआ था। तो ये सब पॉइंट सबको ध्यान रखना, ठीक है। ये आपने क्लियर कर लिया। तो क्वेश्चन ये वाला था ना, ये मैंने उदाहरण के लिए मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया। क्लियर। नेक्स्ट, अब लो बिलोंग्स टू है, देखो ये तीन कॉमा चार है, है ना। अब यहां पे जो हमारे पास समुच्चय ए के अवयव दिए गए हैं एक कॉमा दो और करली ब्रैकेट फिर तीन कॉमा चार, है ना, और कॉमा पांच दिए गए हैं। अब मेरे भाई बताइए बिलोंग्स टू होगा या नॉट बिलोंग्स टू होगा? तो मैं आपको बता दूं ये बिलोंग्स टू पहले से भर के रखा है। बिलोंग्स टू का मतलब होता है कि हूबहू इसका पूरा का पूरा इसमें होना चाहिए, हूबहू। तो ब्रैकेट के साथ ये पूरा का पूरा क्या इसमें है क्या? हाँ, यहां पे देखिए ब्रैकेट के साथ तीन कॉमा चार है, तो पूरा का पूरा है, इसका मतलब बिलोंग्स टू भराएगा। तो बिलोंग्स टू पहले से भर के रखा हुआ है, इसका मतलब कथन इसका सही है, तो हम लिखेंगे सही है। क्या लिखेंगे? सही है। क्लियर, समझ गए? नेक्स्ट तीसरा, अब लो भैया आ गया ना, क्या ये समुच्चय समुच्चय ए का क्या उप समुच्चय है यानी सबसेट है? तो सिंपल सी बात है, कह सकते हैं समुच्चय ए में ये हमारे पास है। देखो समुच्चय ए में ये अवयव होना चाहिए तीन कॉमा चार, देखो ये हूबहू तीन कॉमा चार अवयव है, यहां पे देखो तीन कॉमा चार है, तो ये पूरा का पूरा अवयव इसमें है तो सबसेट भराएगा, और सबसेट पहले से भर के रखा हुआ है मतलब लिख देंगे सही है। क्या लिखेंगे? सही है, है ना, सही है। अब मान लो कि अगर ई ब्रैकेट ई ब्रैकेट अगर नहीं देता तब नॉट सबसेट भराता, लेकिन यहां पे ब्रैकेट लगा दिया है तो ये पूरा एक अवयव बना और एक अवयव यहां पे है, तो ये पूरा का पूरा इसमें है, इसलिए सबसेट है, और सबसेट भर के रखा है, इसका मतलब ये सही है। क्लियर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखो एक बिलोंग्स टू ए, अब यहां पे गौर कीजिए एक बिलोंग्स टू ए है ना, तो एक बिलोंग्स टू ए कहने का मतलब कि पूरा हूबहू ये पूरा का पूरा इसमें होने चाहिए, समुच्चय ए में ये पूरा एक होने चाहिए, तो एक यहां पे है, इसका मतलब ये कथन सही है, तो हम लिखेंगे सही है, सही है। ठीक है। अब नेक्स्ट, अब देखिए एक सबसेट ए है। अब मेरे भाई गौर कीजिए ये समुच्चय ए में क्या एक है, तो पहले यहां पे आपको यहां पे ध्यान देना होगा। क्या ध्यान देना होगा कि क्या ये अवयव है, तो भाई अवयव जो होता है कुछ ब्रैकेट के अंदर ऐसे रहता है तब ना अवयव कहते हैं। तो क्या ये समुच्चय है? तो ये ना तो समुच्चय है और ना ही अवयव है। तो ना तो समुच्चय है ना ही अवयव है, तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये सबसेट होगा, है ना? तो ये हमको पता नहीं है, ना तो ये सबसेट है, ना मतलब कहने का ना तो ये समुच्चय ना तो अवयव है। तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये पूरा का पूरा इसमें है? अगर हो सकता है कि यहाँ पे एक ब्रैकेट दे देता तो हम कह देते कि ये अवयव इसमें है तो ये सबसेट है, लेकिन ऐसा तो कुछ दिया हुआ नहीं है, मतलब ये नॉट सबसेट है, है ना? तो लिखेंगे सही नहीं है। क्या लिखेंगे? सही नहीं है। क्लियर? नहीं है। ओके, आपने भर लिया। नेक्स्ट, अब तीसरा का छठा सवाल बताइए, सबसेट है या नॉट सबसेट? देख लेते हैं। एक दो पांच होना चाहिए, एक है क्या? हाँ इसमें है। दो है क्या? हाँ है। पांच है क्या? हाँ है। तो ये पूरा का पूरा अवयव इसमें है, तो हम कह सकते हैं ये समुच्चय इस समुच्चय का उपसमुच्चय यानी सबसेट है, और सबसेट पहले से भर के भी रखा हुआ है, मतलब इसका कथन सही है। तो हम लिख देंगे सही है, सही है। समझ में आ रहा है ना? एकदम सिंपल है, बउआ है। क्लियर? नेक्स्ट, ये सारे के सारे अवयव इसमें है क्या? समझ, अच्छा अच्छा, यहां पे बिलोंग्स टू लगा हुआ है। बिलोंग्स टू का मतलब यह हुआ कि करली ब्रैकेट के साथ ये पूरा का पूरा हूबहू एक दो पांच ब्रैकेट के साथ इसमें होने चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि एक दो पांच जो है ब्रैकेट के साथ इस समुच्चय में नहीं है। समुच्चय में ए है नहीं है, नहीं है तो नॉट बिलोंग्स टू न भराएगा, लेकिन यहां पे बिलोंग्स टू भर के रखा हुआ है पहले से, मतलब ये सही नहीं है। तो हम लिखेंगे सही नहीं है, सही नहीं है, नहीं है। क्लियर? आपने देख लिया। ओके, आपने समझ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हम क्या करेंगे सर, आठवां देखेंगे। सबसेट, मतलब इसमें कि जितने भी अवयव है इसमें होने चाहिए तब होगा सबसेट, नहीं तो नॉट सबसेट, है ना। जैसे कि यहाँ पे एक कॉमा दो कॉमा तीन है, है ना। अब हमारे पास समुच्चय ए के अवयव क्या दिए गए, एक कॉमा दो और ब्रैकेट फिर तीन कॉमा चार ये दिए गए हैं और पांच दिए गए हैं। अब बताइए इसमें कि जितने भी अवयव इसमें है क्या, देख लो, एक दो तीन, तो एक दो तो है, तीन नहीं है, ये तीन चार एक साथ है अवयव में, वो एक अलग अवयव है, तीन चार एक साथ अवयव है, तीन देखो है क्या, नहीं है। तो इसमें कि जितने भी अवयव इसमें नहीं है, नहीं है तो नॉट सबसेट भराएगा, और यहाँ पे सबसेट भर के रखा हुआ है, मतलब ये भी सही नहीं है, सही नहीं है, नहीं है। क्लियर, आपने देख लिया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, दसवां। अब यहां पे देखो फाई है, belongs to A, phi belongs to A, मतलब फाई देखो हूबहू ये पूरा का पूरा फाई क्या इसमें है, बिलोंग्स टू का मतलब क्या समुच्चय ए में है? नहीं है, तो हम लिखेंगे सही नहीं है। आ, नहीं ना है, लेकिन यहाँ पे कह रहा है बिलोंग्स टू, मतलब कह रहा है कि फाई जो है समुच्चय ए में है और हम देख रहे हैं ये नहीं है, तो नॉट बिलोंग्स टू भराएगा ना, आई बिलोंग्स टू भर के रखा है, मतलब लिख देंगे सही नहीं है, सही नहीं है। क्लियर, ये हो गया। नेक्स्ट, फाई सबसेट ए। अब देखो फाई, फाई जो होता है वो किसी भी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, यानी फाई जो होता है किसी भी समुच्चय का सबसेट होता है, इस बात को ध्यान रखना, याद कर लेना। तो इस समुच्चय ए का ये फाई सबसेट होगा, है ना, तो ये सही है, पहले से भर के रखा है, तो हम लिखेंगे सही है, सही है, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो फाई, पहले पीछे वाले क्वेश्चन में फाई था, अब फाई किसी भी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, इस बात को ध्यान रखना। लेकिन यहाँ फाई क्या अवयव के रूप में आ गया है, अब अवयव के रूप में आ गया है तो हूबहू ये पाई जो, अ, अ, फाई जो देख रहे हैं, फाई इसमें होना चाहिए, तो फाई इसमें है क्या? फाई जो है क्या इसमें है? नहीं है। अब नहीं है इसका मतलब नॉट सबसेट भराएगा, अब पहले से भर के रखा है सबसेट, भराएगा नॉट सबसेट, लेकिन भर दिया सबसेट, इसका मतलब सही नहीं है ये, तो हम लिखेंगे सही, सही नहीं है, सही नहीं है। क्लियर, ये आपने कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित समुच्चय के सभी उपसमुच्चय लिखिए। अब हमें उपसमुच्चय लिखना है, है ना। निम्नलिखित स-, जितने भी हमारे पास सबसेट है उन सभी का उपसमुच्चय हमें लिखना है, इस बात को ध्यान रखना। तो देखो भाई, सबसेट, सबसेट बराबर फॉर्मूला होता है दो के पावर एन, है ना, ये फॉर्मूला होता है, इस बात को ध्यान रखना, है ना। अब दो की पावर एन, एन क्या है? एन जो होता है इसमें जितने भी अवयव होते हैं वो होते हैं, उनकी संख्या होती है। तो दो है, पहला हम सॉल्व कर रहे हैं, दो है तो दो लिखो। एन के जगह पे क्या लिखेंगे, इसके पावर ए है तो इसके पावर ए, देखो एन जो होता है अवयव की संख्या, तो अवयव कितने इसमें, एक ही अवयव है तो एन के जगह पे एक रखेंगे, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो दो आएगा। मतलब पहले का जो है ना, पहले का उपसमुच्चय कितने होंगे, पहले का उपसमुच्चय टोटल दो होंगे। अब कौन कौन होंगे उपसमुच्चय वो लिख लेंगे। तो हम यहाँ पे लिखते हैं उपसमुच्चय की संख्या, उप समुच्चय, समुच्चय की संख्या, संख्या तो दो होंगे। अब कौन कौन होंगे वो लिख लो। तो एक तो पहला हूबहू ए वाला डाल दो इसमें, है ना, ऐसा, और उसके बाद एक फाई लिख दो, क्या लिख दो, फाई लिख दो, बस। ये दोनों हमारे पास, फाई तो किसी भी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, आ, समुच्चय ए जैसा वैसा एक लिख दो, है ना। तो ये हमारे पास उपसमुच्चय दो होंगे। अब दूसरा को सॉल्व करेंगे तो सबसेट बराबर क्या होता है, सबसेट बराबर होता है दो के पावर एन। एन क्या होता है सर? एन जो होता है अवयवों की संख्या होती है, तो इसमें कितने अवयव, एक अवयव, दो अवयव है, तो दो अवयव है तो एन के जगह पे दो रखेंगे, तो मतलब यहाँ पे होंगे चार, तो उपसमुच्चय की संख्या चार हो गई। अब उपसमुच्चय की संख्या कौन कौन होंगे वो हम लिख देते हैं। पहले तो आप क्या करो, हूबहू ए कॉमा बी लिख दो, है ना, हमने लिख दिया। उसके बाद ए को अलग कर दो, है ना, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद बी को अलग कर दो, ये मैंने कर दिया। तो एक दो तीन चार, तीन वो हो गया, और एक वो फाइव लिख दो, तो चार गो हो गया। क्लियर, हमने यहाँ पे लिख दिया। अब तीसरा को सॉल्व करेंगे, तीसरा को तो सबसेट बराबर क्या होता है सर? सबसेट बराबर दो के पावर एन होता है। तो यहाँ पे देखो दो लिखेंगे एन के जगह पे एक दो तीन, टोटल अवयव तीन है तो यहाँ पे तीन लिखेंगे, तो दो के पावर तीन मतलब आठ, मतलब इस समुच्चय के टोटल आठ उपसमुच्चय होंगे। अब आठ उपसमुच्चय कौन कौन हो सकते हैं वो लिख दो। तो चलो हम लिख दें, एक क्या करो, हूबहू जैसा है वैसा लिख दो, तो हम एक कॉमा दो कॉमा तीन, ये पूरा हूबहू का हूबहू हमने लिख दिया, है ना। अब इसके बाद ये मैंने लिख दिया। अब एक, एक बार क्या करो, एक कॉमा दो लिख दो, ये मैंने लिख दिया, है ना, एक कॉमा दो। अब क्या करो, एक कॉमा तीन लिख दो, तो हम क्या करते हैं, एक कॉमा तीन लिख देते हैं, हमने यहाँ पे लिख दिया, हाँ। अब क्या करो, दो कॉमा तीन लिख दो, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, दो कॉमा तीन लिख देते, ये मैंने लिख दिया। क्लियर, ओके। मैंने क्या किया, एक कॉमा दो कॉमा तीन लिख दिया, फिर एक कॉमा दो लिखा, फिर एक कॉमा तीन लिखा, फिर हमने क्या किया, दो कॉमा तीन लिख दिया। अब क्या करो, इन सबको अलग अलग करके लिख दो। क्या करते हैं, इसको एक अलग लिख देते हैं, उसके बाद दो ऐसे लिख देते हैं, फिर उसके बाद तीन ऐसे लिख देते हैं, और उसके बाद एक फाई लिख देते हैं। फाई तो सभी समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, ये मैंने कर दिया। टोटल आठ समुच्चय हुए, देखते हैं, एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, चार हुआ, पांच हुआ, छह हुआ, सात हुआ, ये रहा आठ। आठ हमारे पास उपसमुच्चय हो गए। अब वहां पे देखो, चौथा हम सॉल्व करते हैं, यहाँ पे चौथा सॉल्व कर लेते हैं, है ना। क्या करते हैं सर, चौथा सॉल्व कर लेते हैं। अब चौथा में देखो फाई, फाई को क्या कहते हैं सर, फाई यानी फाई को हम कहते हैं रिक्त समुच्चय। फाई यानी रिक्त समुच्चय बोले तो नल सेट, इसमें एक भी अवयव नहीं होता है। एक भी अवयव नहीं होता है तो हम सबसेट बराबर क्या लिख सकते हैं, सबसेट यानी दो के पावर एन लिखेंगे, तो एक भी अवयव नहीं है इसका मतलब क्या, दो के पावर जीरो लिखेंगे, तो दो के पावर जीरो का रिजल्ट क्या होगा, एक आएगा। तो कहने का मतलब इस फाई का एक ही उपसमुच्चय होगा, कितने, एक ही उपसमुच्चय। अब कौन होगा, तो वो हो जाएंगे हमारे पास फाई ही हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, फाई हो जाएंगे। क्लियर, ये आपने देख लिया। तो आपने इस प्रश्न को भी बेहतरीन तरीके से समझ लिया मेरे भाई। नेक्स्ट, पांचवा चलते हैं सर। पांचवा क्या कहता है, निम्नलिखित को अंतराल रूप में लिखिए। यहाँ पे कहता है निम्नलिखित को अंतराल रूप में लिखिए। अब अंतराल में आपको समझना है कि खुला अंतराल क्या होता है और बंद अंतराल क्या होता है। मैं आपको बता दूं, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा खुला अंतराल, अंतराल है ना, खुला अंतराल यानी ये हुआ ओपन इंटरवल। क्या हुआ? Open interval. Open interval कब लगाते हैं? जब इस प्रकार का निशान हो। ओपन इंटरवल कब लगाते हैं? जब इस प्रकार का निशान हो। अगर इस प्रकार का निशान लगाते हैं यानी खुला अंतराल लगा देते हैं, तो खुला अंतराल को कैसे दर्शाते हैं? इस ब्रैकेट से, छोटी ब्रैकेट से खुला अंतराल को दर्शाते हैं। अब देखो, इस प्रकार का अगर निशान हो, इस प्रकार का निशान हो तो खुला अंतराल क्या बोलते हैं, और खुला अंतराल को इस प्रकार के चित्र से दर्शाते हैं यानी छोटी ब्रैकेट से। अगर इस प्रकार का चिन्ह हो, है ना, इस प्रकार का चिन्ह हो तो वो क्या कहलाएंगे? बंद अंतराल के रूप में जाएंगे। मतलब ये हुआ कि आप ये ब्रैकेट जब लेते हैं, बड़ी कोष्ठ लेते हैं, तो वो होता है बंद अंतराल। क्या होता है? बंद अंतराल, बंद अंतराल। ऐसे समझ लो, ऐसे समझो कि खुला अंतराल छोटी ब्रैकेट और बंद अंतराल बड़ी ब्रैकेट, ठीक है। और बंद अंतराल का निशान, ये वाला निशान कब लगाते हैं? जब इस प्रकार का चित्र हो, और इस प्रकार का चित्र हो तो खुला अंतराल का चित्र लगाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं, मैं ऐसे लिख दूं कि दो और पांच लिख दूं और ऐसे लिख दूं, तो अगर मैं आपसे पूछूंगा कि दो पर कौन सा अंतराल है, तो दो पर जो है ना हमारे पास खुला खुला अंतराल है, और पांच पर क्या है? तो बंद अंतराल है, क्योंकि बड़ी ब्रैकेट इधर है तो पांच पर बंद अंतराल, और दो यहाँ पे छोटी ब्रैकेट है, ये दो पर खुला अंतराल है। इस बात को ध्यान रखना। तो ये सब आपको समझना जरूरी है, खुला अंतराल और बंद अंतराल के बारे में समझ लिया। तो वही बात कह रहा है, निम्नलिखित को अंतराल रूप में लिखने के लिए कह रहा है, तो आइए हम लिख देते हैं। आइए तो अब हम क्या करते हैं, इसके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इसको हल करते हैं। पहला प्रश्न कैसे सॉल्व कर सकते हैं, देख सकते हो। Hello hello, x belongs to real number, हमारे पास सारे के सारे जो है वास्तविक संख्या है। और उसके बाद देखो माइनस चार है तो माइनस चार लिखो, अब यहाँ पे छः है तो छः लिख दो, ठीक है, हमने लिख दिया। अब यहाँ पे ओपन इंटरवल और क्लोज इंटरवल का निशान लगाना है, तो मैंने आपको समझा दिया कि इस प्रकार का निशान रहता है तो कौन सा इंटरवल लगाते हैं। यहाँ पे देखो मैंने लिख दिया था ना किस प्रकार का निशान लगाते हैं, तो खुला अंतराल है ना, खुला अंतराल यानी ओपन इंटरवल लगाते हैं, यानी छोटी कोष्ठ लगा देते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ और इस प्रकार का निशान रहे तो बड़ी ब्रैकेट लगाते हैं। तो चलो हम क्या करते हैं सर, लगा देते हैं। इस प्रकार का निशान है तो छोटी कोष्ठ से दर्शा दो, तो छोटी कोष्ठ क्या होता है, ओपन इंटरवल यानी खुला अंतराल, और इस प्रकार का निशान है तो छह पर बड़ी कोष्ठ लगा दो, तो ये हमारे पास बंद अंतराल हो गए। बस ये हमारे पास आंसर निकल कर आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखो, X such that x belongs to हमारे पास आर है है ना। अब देखो माइनस के बारह है, उसके बाद माइनस के दस है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इस प्रकार का निशान है, इसका मतलब छोटी कोष्ठ लगा दो, मतलब ये हुआ बंद अंतराल, है ना, सॉरी खुला अंतराल हो गया। और ये भी तो इसी प्रकार का निशान है, तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, बंद अंतराल ही डालेंगे। तो ये हमारे पास आंसर निकल करके आ गया, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत। अब हम क्या, क्या करेंगे, ये तो सॉल्व हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, आप क्या करना, x belongs to हमारे पास सारे के सारे रियल नंबर है, जीरो है तो जीरो लिख दो और सात है तो सात लिख दो। सबसे पहले हमने लिख दिया। इस प्रकार का निशान है तो बंद अंतराल का निशान लगाते हैं, यानी क्लोज इंटरवल, ये बंद अंतराल, और इस प्रकार का निशान है तो खुला अंतराल, ये वाला ब्रैकेट लगा देते हैं, ठीक है। तो ये आपने सॉल्व कर लिया, ये हमारे पास आंसर निकल के आ गए। उसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। चलिए हम सॉल्व करते हैं। X such that x belongs to हमारे पास क्या है, x belongs to r है, यानी रियल नंबर है। अब क्या करते हैं सर, बंद अंतराल और खुला अंतराल लगाना है, तो इस पर तीन है तो तीन लिख लो पहले, चार है तो चार लिख लो पहले। इस प्रकार का निशान है, है ना, इस प्रकार का निशान है तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं सर, है ना, इसके लिए बस बंद अंतराल, ये बंद अंतराल इस प्रकार का इधर भी निशान है, इसके लिए भी बंद अंतराल। तो ये हमारे पास आंसर निकल करके आ गए। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सर। छठा क्या कहता है, निम्नलिखित अंतरालों को समुच्चय निर्माण रूप में लिखिए, यानी सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। तो सेट बिल्डर फॉर्म में कोई भी वेरिएबल मान सकते हैं, जैसे x सच डेट हम x मान लिए, आप y सच डेट y भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो x सच डेट x और बिलोंग्स टू मान लेते हैं कि r, ऐसे मैंने मान लिया। जैसे ये सब क्वेश्चन है ना, इसी फॉर्म में आपको लाना है, ये हमारे पास है सेट बिल्डर फॉर्म में, तो इसी रूप में यानी समुच्चय निर्माण रूप में हमको लेकर के आना है, है ना। तो चलो हमने यहाँ पे ले लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस तीन है तो माइनस तीन लिख लो, और इधर जीरो है तो जीरो लिख लो, और बीच में एक्स लिख लो। सबसे पहली बात है यहाँ पे क्या लगा हुआ है, तो ये है खुला अंतराल। खुला अंतराल के लिए क्या निशान लगाते हैं, इस प्रकार का निशान लगाते हैं। इस पर भी क्या हमारे पास जीरो पे भी क्या है, खुला अंतराल है, तो खुला अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान लगाते हैं। तो ये हमारे पास आंसर निकल करके आ गए, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है ना। तो आपने इसको भी सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट अब हम दूसरा सॉल्व करेंगे। चलो दूसरा सॉल्व करते हैं। अच्छा इसमें देखो तो कितने पेज है, ओ नहीं नहीं उसी में सॉल्व करो, इसी में सॉल्व करते हैं। ये पहला सॉल्व कर लिया, अब दूसरा सॉल्व करते हैं। चलो अब क्या करो, x such that x belongs to आप आर लिख लो, यानी सारे के सारे रियल नंबर पे हैं। अब उसके बाद यहाँ पे छः है तो छः लिख लो, उसके बाद एक जगह बारह है तो बारह लिख लो, बीच में एक्स डाल लो। ये सब क्या है, बंद अंतराल है। बंद अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान लगाते हैं, ये भी बंद अंतराल, तो बंद अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान लगाते हैं। तो ये हमारे पास क्या हो गया, आंसर निकल करके आ गए। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है ना। आप चाहो तो ब्रैकेट डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये आप जैसे ही यहाँ पे डाला हुआ है ना ये सब ब्रैकेट, उसी तरीके से डाल लो, सही रहेगा। ये मैंने डाल लिया। अब तीसरा आप देखो, तीसरा आप देखो सॉरी छः और बारह है, तो आप क्या करो, कोई भी variable x such that x मैंने मान लिया बिलोंग्स टू आर, मैंने लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, पहले छः और बारह है ना, तो हम क्या करेंगे छः और बारह इधर लिख लेंगे। हमने बारह लिखा, बीच में एक्स डाल दिया। अब यहाँ से क्या करेंगे सर, यहाँ से देखो छः पर क्या हमारे पास है, खुला अंतराल, खुला अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान, और बारह पर क्या है, बंद अंतराल, बंद अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान लगा देते हैं। ये हमारे पास आ गया आंसर, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत। अब यहाँ पे क्या करेंगे सर, आ, चौथा, चौथा हमारे पास क्या है, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। चलिए क्या दिक्कत है, हम्म, x such that x belongs to R है ना। अब यहाँ से क्या करेंगे सर, इसके लिए माइनस के तेईस है तो तेईस और पाँच है तो पाँच हमने लिख दिया, बीच में एक्स डाल दिया। अब यहाँ पे लिख लो, क्या लिखोगे सर, इस पर क्या है, बंद अंतराल है तेईस पर, बंद अंतराल, बंद अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान, और पाँच पर क्या है, खुला अंतराल, खुला अंतराल के लिए इस प्रकार का निशान। ये हमारे पास आ गया। तो ये हमने सॉल्व कर दिया पूरा का पूरा, लो इसी पेज में, क्लियर। तो ये आपने समझ लिया छठा। अब हम क्या करते हैं सातवां, निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए आप कौन सा सार्वत्रिक समुच्चय प्रतिस्थापित करेंगे। सार्वत्रिक समुच्चय प्रस्थापित करने के लिए करा, सार्वत्रिक समुच्चय मतलब इसे यू से दर्शाते हैं ऐसे, इसको बोलते हैं यूनिवर्सल सेट। क्या, यूनिवर्सल सेट है ना। तो समकोण त्रिभुजों का समुच्चय, सबसे पहली बात है हमारे पास कोई समुच्चय है, अब वो है हमारे पास समकोण त्रिभुज का समुच्चय। क्या है, समकोण त्रिभुज का समुच्चय है, है ना, समकोण त्रिभुज का समुच्चय है। तो इसके लिए सार्वत्रिक समुच्चय क्या होगा, तो सार्वत्रिक समुच्चय इसके लिए हो जाएगा, मतलब ये जितने भी समकोण त्रिभुज है किस समुच्चय में आ जाएंगे, तो इसके लिए सार्वत्रिक समुच्चय यानी यूनिवर्सल सेट जो होंगे वो होंगे सभी समुच्चय, सभी त्रिभुजों का समुच्चय, है ना। क्या लिखेंगे, सभी सभी त्रिभुजों का समुच्चय, त्रिभुजों त्रिभुजों का समुच्चय समुच्चय। अब सभी त्रिभुजों का समुच्चय मैंने लिख दिया, इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें हर प्रकार के त्रिभुज आ जाएंगे, समकोण त्रिभुज भी आ जाएंगे, समद्विबाहु भी आ जाएंगे, विषमबाहु भी हो जाएंगे, समद्विबाहु त्रिभुज भी आ जाएंगे, तो सभी आ जाएंगे इसमें, है ना। तो ये पहला का आपने देख लिया कि सार्वत्रिक समुच्चय इसका होगा सभी त्रिभुजों का समुच्चय। दूसरा क्या कहता है सर? दूसरा कहता है समद्विबाहु त्रिभुज का समुच्चय। समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसकी कोई दो भुजा आपस में बराबर हो उसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, है ना, समद्विबाहु त्रिभुज। तो इसके लिए यूनिवर्सल सेट क्या होगा सर? इसके लिए यूनिवर्सल सेट होगा, यानी इसके लिए सभी, इसमें भी वही हो जाएगा, सभी त्रिभुजों का समुच्चय। सभी त्रिभुजों के समुच्चय में ये भी समद्विबाहु त्रिभुज भी आ जाएंगे, है ना। तो हम लिख देते हैं सभी त्रिभुजों का समुच्चय, है ना, समुच्चय। क्लियर? ये आपने देख लिया। अब हम सातवां हमने सॉल्व कर लिया। चलो क्या करते हैं सर, सातवां तो सॉल्व हो गया, आठवां देखते हैं। आठवां, आठवां क्या कहता है सर? समुच्चय ए के अवयव ये हैं, समुच्चय बी के अवयव ये हैं और समुच्चय सी के अवयव ये सारे के सारे हैं। तो प्रदत्त है इन तीनों समुच्चय ए बी सी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा, है ना, सार्वत्रिक समुच्चय लिए जा सकते हैं, सार्वत्रिक समुच्चय कौन से लिए जा सकते हैं, यह आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं, सार्वत्रिक समुच्चय कहने का मतलब यह हुआ कि इसमें के जितने भी अवयव हैं, जैसे समुच्चय ए के अवयव जो भी है, समुच्चय बी के अवयव जो भी है, समुच्चय सी के अवयव जो भी, वो सारे के सारे उस समुच्चय में होने चाहिए, तब जाके वो क्या कहलाते हैं, तब जाके वो सार्वत्रिक समुच्चय कहलाएंगे, है ना। उसके तो सार्वत्रिक समुच्चय के लिए लिए जा सकते हैं, ये आपको बताना है। तो आइए इसका हम पहला हम देखते हैं। देखो समुच्चय ए के अवयव एक है, तीन है, पांच है। तो यहां पे देखो एक तीन पांच, एक तीन पांच तो है, चलो ठीक है। समुच्चय बी के अवयव है क्या? दो चार छह, दो चार छह है। सी के अवयव है क्या? तो सी जीरो दो चार छह आठ, जीरो दो चार छह आठ, आठ तो इसमें है ही नहीं, तो इसमें नहीं है। तो ए बी सी जो भी हमारे पास समुच्चय है, इसमें के जितने भी अवयव है इसमें नहीं है, इसके लिए हम कह सकते हैं ये सार्वत्रिक समुच्चय नहीं है। तो हम लिख देते हैं यह जो है सार्वत्रिक समुच्चय नहीं है, सार्वत्रिक समुच्चय नहीं है सर, समुच्चय नहीं है, नहीं है। क्लियर? ये आपने देख लिया, पहला हो गया।
अब दूसरा देखते हैं, दूसरा, चलो इसी का दूसरा निकाल लेते हैं, दूसरा ये है। अब देखो फाई, फाई हमारे पास है, फाई हमारे पास यानी इसे हम कह सकते हैं रिक्त समुच्चय। क्या कहेंगे? रिक्त समुच्चय, मतलब खाली समुच्चय। तो खाली समुच्चय में क्या ये सारे के सारे, क्या हुआ, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ है। तो मैं कहां पे था, यहीं पे था, है ना। आ, ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, फाई है यानी रिक्त समुच्चय है। तो रिक्त समुच्चय में एक भी अवयव है क्या? इसमें कि एक भी अवयव नहीं है, मतलब ये सार्वत्रिक समुच्चय नहीं होंगे, तो लिखेंगे नहीं है, नहीं है सार्वत्रिक समुच्चय, ठीक है। अब हम क्या करेंगे सर, इसका तीसरा देख लेते हैं। तीसरा क्या है, इसमें कि जितने भी अवयव इसमें है क्या नहीं, एक तीन पाँच, एक तीन पाँच, चलिए है, दो चार छः, तो दो चार छः है, उसका जीरो दो चार छः आठ, तो जीरो दो चार छः आठ है। मतलब इसमें के जितने भी अवयव है इन सारे के सारे इसमें है, तो हम कह सकते हैं अतः, अतः यह सार्वत्रिक समुच्चय है, सार्वत्रिक समुच्चय है, है ना, समुच्चय है, ठीक है, क्लियर। तो ये आपने देख लिया मेरे भाई। आगे बढ़ते हैं, ये वाला देखो चौथा, इसमें के जितने भी अवयव देखो एक तीन पाँच, एक सॉरी एक तीन पाँच है ना, तो एक तीन पाँच है। बी का अवयव देखो दो चार छः, तो दो चार छः है। सी का अवयव देखो जीरो दो चार छः आठ, जीरो तो इसमें है ही नहीं, बाकी सब है, जीरो नहीं है, मतलब इसमें के जितने भी अवयव है उसमें क्या एक अवयव नहीं है। अगर एक भी अवयव ऐसा नहीं होता है तो हम कह सकते हैं ये सार्वत्रिक समुच्चय नहीं है, सार्वत्रिक समुच्चय, समुच्चय नहीं है, नहीं है, क्लियर। ये आपने समझ लिया सर, ओके। आगे बढ़ते हैं, चौथा हो गया, अब नहीं है। तो प्यारे बच्चों I hope आप लोग सारे video अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको। video पसंद आए तो लाइक करना एंड दोस्तों को शेयर करना। मिलेंगे अगली video में, तब तक के लिए बाय।